फिर इसके बाद गाइज यहाँ पे हमारी क्रिएट तो हो गया स्कीमा। अब हमें क्या है, ये वाली जो हमारी, जो एसक्यू, ये हमारी क्या है स्ट्रिंग टाइप की जो हमारी क्वेरी बन चुकी है, इसे रन भी करना है हमें। तो सिंपल हमारा एसक्यूलाइट डेटाबेस में क्या यूज़ कर लेंगे हम, एग्जीक्यूट यूज़ कर लेंगे। और यहाँ पे सिंपल हमने क्या अलग कर दिया कि एग्जीक्यूट क्या कर दिया स्ट्रिंग टाइप का एसक्यूएल, एंड स्ट्रिंग टाइप का हमारे पास एसक्यूएल क्या है, एसक्यूएल, एसक्यूएल क्रिएट वेदर टेबल। तो सिंपल मैंने इसे यहाँ पे वैल्यू दे दी है एंड आप देख सकते हो यहाँ पे बिना हमारी किसी एरर के क्या हो गई है, टेबल एग्जीक्यूट हो गई है। ओके एंड गाइज ये हो गया हमारा कंप्लीट कौन सी जो हमारी कौन सी थी वेदर डीबी हेल्पर थी, क्लास कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें हमारे पास लास्ट कौन सा है, ऑन अपग्रेड है। एंड इसमें बस क्या कर लेते हैं, इसका नेम चेंज कर देते हैं, जैसे हमने ऊपर यूज़ करा था एसक्यूलाइट डेटाबेस, ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो। एंड इसमें गाइस अभी हमें कोई चेंजेस नहीं करने क्योंकि अभी हमें कुछ अपग्रेड नहीं करने हैं, हमारी जो टेबल है वैसी ही रहेगी फिलहाल के लिए। तो इसे क्या है हमें ऐसे ही छोड़ना है। तो यहाँ पे गाइस हमारी हो गई है क्या, weather DB helper class complete हो चुकी है। अब किस पे चलते हैं, नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। ये क्या हो गया, हमारा डेटाबेस क्रिएट हो गया गाइस। अब गाइस हमने यहाँ पे क्या कर दिया, टेबल तो क्रिएट कर दिया अपनी। ओके ये क्या हो गया, हमारा डेटाबेस वर्जन वन हो गया। मतलब आप जब यहाँ पे इस टाइम पे अपने ऐप को रन करोगे तो ये डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा। ओके तो यहाँ पे आपका क्रिएट हो गया डेटाबेस वर्जन वन। अब गाइस यहाँ पे सेकंड स्टेप पे जब चलने से पहले यहाँ पे समझ लेते हैं दूसरी हमारी प्रॉब्लम यहाँ पे क्या है। ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ये स्टेप हमें करना होता है, बट दोबारा देख लेते हैं क्योंकि हमें क्या करना है, इनवैलिड इंसर्शन से भी बचना है। तो यहाँ पे क्या है, अभी गाइस हमने यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं लगाया कि इनवैलिड इंसर्शन से बच जाए। इनवैलिड इंसर्शन मतलब कि कहाँ पे हमें नल नहीं चाहिए, कहाँ पे मतलब आईडी कुछ ना कुछ वैल्यू होनी ही चाहिए। तो वो क्या होता है इनवैलिड इंसर्शन की कोई आप ब्लैंक छोड़ दो, वो इनपुट कर दो आप, तो डेटाबेस में नल एंट्री हो जाएगी, राइट। तो हमें क्या करना है, हमें चाहिए कि वहाँ पे कोई नल एंट्री हो ही ना। तो क्या होता है, इनवैलिड इंसर्शन से बचना। तो क्या कर लेते हैं, आप डेटाबेस में चेंजेस कर लेते हैं, जो हमारी स्कीमा थी उसमें चेंज कर लेते हैं कि ताकि हमारा इनवैलिड इंसर्शन ना हो। तो वो कहाँ पे करेंगे गाइज, यहाँ पे जहाँ पे हमारी क्या स्कीमा क्रिएट थी, जहाँ पे हमने टेबल क्रिएट करी थी, जो हमने पूरी एसक्यूएल की स्कीमा लिखी थी, राइट। यहाँ पे जैसे इंटीजर है तो यहाँ पे सिंपल हमें क्या करना है कि मुझे ये वाली वैल्यूज क्या चाहिए, नल ना हो, राइट। तो मैंने यहाँ पे क्या ऐड कर दिया सब पे नॉट नल। यहाँ पे रियल पे भी आ गए, यहाँ पे सब जगह ही लिख देते हैं गाइस, कोई इशू नहीं है। मुझे ये सारी वैल्यूज, क्योंकि यहाँ पे हमें कोई भी वैल्यू नल ऐसा नहीं चाहिए और इसमें कोई हमें वो भी नहीं लगेंगे। एक जैसे हम कर देते थे बाय डिफॉल्ट किसी में नल आ जाएगा, यहाँ पे हमें सब वैल्यूज चाहिए, राइट। तो यहाँ पे हम सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यू दे देंगे नॉट नल, एंड ये क्या से बचाएगा गाइस, हमारे इनवैलिड इंसर्शन से बचाएगा। तो यहाँ पे लास्ट बची है हमारी, इसको भी क्या दे देता हूँ, नॉट नल दे देते हैं।
एंड यहाँ पे भी दे देते हैं नॉट नल। तो गाइज ये क्या हो गया, मेरी सारे चेंजेस हो गए हैं। जो हमारी स्कीमा थी यहाँ पे फिलहाल क्या कर दिया हमने, Invalid Insertion से बचा लिया है। अब गाइज इस चीज़ का आप ध्यान रखना, जब यहाँ पे आप एक बार ऐप रन करवा लोगे तो हमारा डेटाबेस क्रिएट हो चुका है, राइट। तो ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग वर्जन था। अब जब आपने स्कीमा में चेंज कर दिया तो इस चीज़ का ध्यान रखना गाइज कि यहाँ पे जो हमारा डेटाबेस वर्जन है वो क्या होगा, यहाँ पे चेंज होगा। जब जब आप स्कीमा में चेंज करोगे तो आपको अपना जो डेटाबेस वर्जन है वो चेंज करना है, वरना क्या हो जाएगी, आपकी गड़बड़ हो जाएगी गाइस। तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखा करो, जब भी स्कीमा में ओके किसी भी टेबल की स्कीमा में आप अपडेट करो कुछ, तो हमेशा डेटाबेस वर्जन जो है क्या करना होना चाहिए, अपडेटेड होना चाहिए उसका, वरना क्या है वो उसी को, क्योंकि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो डेटाबेस है हमारा बेसिकली ऑनलाइन जो हमारी इंफॉर्मेशन आ रही है उन्हें कैश इन कर रहे हैं, राइट। तो फिलहाल मेरा लॉजिक क्या है, यहाँ पे हमारा लॉजिक ये है गाइस कि जो हमारा नया वर्जन है, जो नई टेबल है, सिंपल हम क्या कर रहे हैं उसे ओवरलैप कर दे, मतलब पुरानी वाली को डिस्ट्रॉय करके जो नया पुराना डेटा है उसे कैश इन करके नए वाले को उसको ओवरलैप करके उसे सिंपल नई टेबल, जब क्योंकि जो हमारा डेटाबेस है कहाँ से डेटा ले रहा है, ऑनलाइन डेटाबेस ले रहा है और उसे कैश इन करके सेव कर रहा है। तो फिलहाल हम इसमें ये इंप्लीमेंट कर रहे हैं कि जैसी हमें ऑनलाइन डेटा आए वो क्या हो जाए, कि सेव हो जाए उसमें। अब अगर उसमें कोई अपडेशन होगा तो वो क्या होगा, जो पुरानी टेबल होगी वो डिलीट हो जाएगी, जो, आ, जो नई टेबल होगी वो उसे ओवरलैप कर देगी, मतलब एग्जिस्टिंग वाली टेबल को डिलीट करके आप उसे सेव कर दोगे वहाँ पे, राइट। तो अब यहाँ पे क्योंकि हमने डेटाबेस वर्जन चेंज कर दिया है तो यहाँ पे अब हमारा जो ऑन अपग्रेड वाला मेथड है ये यूज होगा, एंड इसे क्या करना पड़ेगा अब गाइस हमें चेंज करना पड़ेगा, ओके। तो मुझे क्या चाहिए कि अगर हमारी वेदर जो एसक्यूलाइट डेटाबेस टेबल है ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है उसे ड्रॉप कर दे और नई टेबल वहाँ पे क्या आ जाए, जगह ले ले उसकी, ओके। तो सिंपल यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे क्या, एक हमारी स्ट्रिंग एसक्यूएल एंड क्या करेंगे यहाँ पे हम ड्रॉप कर देंगे क्या, existing table, drop table if exist, और टेबल का नेम क्या है हमारा यहाँ पे वो दे देंगे सिंपल। तो यहाँ पे क्या आ गई हमारी वेदर एंट्री आ गई है। वेदर एंट्री में क्या दे दिया मैंने, टेबल का नेम दे दिया और टेबल का नेम क्या है वेदर। तो यहाँ पे आ गया सिंपल एंड यहाँ पे क्या हो गई, ड्रॉप हो गई हमारी टेबल। और मैंने आपको क्या लॉजिक बताया कि जो हमारी एग्जिस्टिंग टेबल है वो ड्रॉप हो गई, दोबारा से एक नई टेबल बननी चाहिए। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, ऑन क्रिएट पे दोबारा से क्या रन कर दिया, हमारा जो एसक्यूलाइट डेटाबेस है वो यहाँ पे रन कर दिया है। तो यहाँ पे एक बार ऐसे control A control alt L कर देते हैं तो इस रिफॉर्मेट हो गया है, सब अलाइन हो चुका है कोड। तो होपफुली गाइज आपको यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। ओके, लॉजिक क्या है एंड यहाँ पे क्यों कर रहे हैं, क्योंकि गाइज इस चीज़ में बहुत लोग मुझसे क्वेश्चन पूछ चुके हैं कि सर कि जो हमारा डेटाबेस वर्जन है इसे कब अपडेट करना है, क्या करना है। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना गाइज, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप अपने ऐप्स क्रिएट करोगे कि जब हमारा कोई भी स्कीमा में चेंज होता है तो हम क्या करते हैं, डेटाबेस का वर्जन अपडेट करते हैं एंड क्योंकि ऑलरेडी एक टेबल एक्सेस करती है तो इसलिए हमारा कौन सा मेथड रन होगा, ऑन अपग्रेड होगा। तो ऑन अपग्रेड का बेसिकली काम क्या है, जो एग्जिस्टिंग टेबल ऑलरेडी डेटाबेस की क्रिएट थी उसे ड्रॉप करेगी नया दोबारा से ऑन क्रिएट पे नया क्या करेगी, डेटाबेस क्रिएट कर देगी। ये इसका पूरी फंक्शनैलिटी हो गई। तो यहाँ पे हमने कौन सा स्टेप, सेकंड स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया है, वो क्या था हमारा कि इनवैलिड इंसर्शंस को प्रिवेंट करना। तो यहाँ पे वो हो गया हमारा इनवैलिड इंसर्शंस को वो प्रिवेंट करना। और मैंने आपको यहाँ पे एक डेटाबेस का वो भी बता दिया इसीलिए ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। आप किस पे चलते हैं गाइस, नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। सो गाइस यहाँ तक हमने क्या कंप्लीट कर लिया था, अपना सेकंड वाला जो वर्जन था वो कंप्लीट कर लिया था। यहाँ पे जो जो हमने नॉट नल लगाना था। अब इसमें लेकिन अभी एक चीज़ और बची है गाइस, हमने इनवैलिड एंट्री तो बचा ली यहाँ पे कि हमारी जो डेटाबेस है उसमें इनवैलिड एंट्री ना Input हो, राइट। लेकिन अभी इसमें एक प्रॉब्लम और ये क्या है कि अगर आप यहाँ पे सोचो, यहाँ पे हमारे पास एक प्रॉब्लम अराइज हो सकती है कि जो हमारी सारी और जितनी एंट्रीज हैं वो क्या है, यूनिक हैं, ओके, कि उन्हें ओवरलैप करके हम सिंपल डिलीट कर देंगे। लेकिन जब हम क्योंकि एक डेट के लिए, स्पेसिफिक डेट के लिए आप डेटा फेच कर रहे हो, राइट, तो अगर आप यहाँ पे सोचो जैसे हमारी डेट है, हो सकता है एक ही डेट के लिए मल्टीपल क्या हो, मल्टीपल वेदर हो। तो यहाँ पे जो हमारी जो एंट्री है डेट, ये थोड़ी सी क्या है यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक वाली बात है गाइस। एंड यहाँ पे क्या आ जाएगी, हमारी एरर आ सकती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, मतलब हमारी जो प्रोग्रामिंग है, जो डेटा आएगा, दो डेटा में क्या आ जाएगा, कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। कौन सा, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा डेटाबेस है वो कंफ्यूज हो जाएगा कौन से डेटा को सेव करना है, एग्जिस्टिंग वाले को या फिर जो नया डेटा आया है उसको। तो यहाँ पे क्या है, डेटा कॉन्फ्लिक्ट का हमारा एक यहाँ पे प्रॉब्लम आएगी। तो क्या है, जैसे जैसे हम यूज करेंगे वैसे वैसे आएगी, रेयर सिचुएशन में आएगी बट आएगी। तो इसके लिए गाइस हम यहाँ पे एक और चीज ऐड कर लेते हैं ताकि बेसिकली आप इसे एक तरीके से क्या सोच लो, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन पॉलिसी समझ लो कि हम यहाँ पे क्या इंप्लीमेंट कर रहे हैं, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन पॉलिसी इंप्लीमेंट कर रहे हैं डेट के लिए, ताकि हमारी डेट पे क्या नहीं आए, एरर ना आए। तो इसके लिए बेसिकली गाइस कोई ज़्यादा टिपिकल वाली बात नहीं है, सिंपल क्या कर लेते हैं, जो हमारा डेट का कॉलम है उसे क्या कर देते हैं, स्पेसिफाई यूनिक स्पेसिफाई कर देते हैं। उससे होगा ये कि जब मैंने डेट का जो हमारा कॉलम है उसे मैंने यूनिक स्पेसिफाई कर दिया, राइट, तो उससे हमें बेनिफिट ये होगा कि जो हमारा डेट है, जो एग्जिस्टिंग डेट है, डेट जैसे हमारे पास डेट पे उसने एक एग्जिस्टिंग डेट पे एक डेटा फेच करा, राइट, और वो टेबल में इंसर्ट कर दिया है। अब उसी डेट के लिए एक दूसरा डेटा आ गया हमारे पास, तो उसमें क्या होगा गाइस, जो एग्जिस्टिंग डेटा है हमारा वो क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। मतलब हम एसक्यूलाइट को बता देंगे कि ठीक है यार, डेटा क्या है, यूनिक है, यहाँ पे आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। एसक्यूलाइट को हमें बताना है, डेटाबेस को हमें बताना है कि यहाँ पे तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। हम उसे बता देंगे कि ऐसा करो, अगर सेम डेट के लिए दो डेटा आ जाते हैं तो तुम पुराना वाला डिलीट कर देना, नया वाला उसकी जगह रख देना। तो ये क्या है, हमें बताना है किसको, हमारे डेटाबेस को। तो उसके लिए बहुत सिंपल सी एक हमारे पास एक क्या होती है, क्वेरी होती है सिंपल सी, वो हम ऐड कर देते हैं, कॉन्स्ट्रेंट होता है एक तरीके से, वो ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी ऑलरेडी यहाँ पे खत्म हो रही थी, राइट, अब यहाँ पे खत्म ना करके एक और यहाँ पे ऐड कर देते हैं अपना, और फिर उसके बाद यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं एक नई उसमें चला गया हूँ। तो यहाँ पे गाइस इसके लिए क्या होता है हमारे पास, यूनिक। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या ऐड कर दूंगा, यूनिक, एंड बेसिकली यहाँ पे हम दे देंगे यूनिक की एंट्री एंड देख लेंगे कि यूनिक में हमें क्या देना है। और यूनिक में क्या देनी है गाइस, मुझे डेट देनी है, राइट। तो वेदर एंट्री में मैं सिंपल क्या देख सकता हूँ, यहाँ पे कॉलम डेट इंप्लीमेंट कर सकता हूँ और इसे क्या कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं। तो जब जब गाइस मैंने यहाँ पे क्या दे दिया, यूनिक दे दिया है, राइट, कि कॉलम डेट क्या है हमारी यहाँ पे यूनिक है। तो डेटाबेस को ये तो पता चल गया है यूनिक है, लेकिन अब उसे क्या चाहिए कि अगर कॉन्फ्लिक्ट अराइज होता है तो क्या करना है। तो यहाँ पे हम क्या कर, टाइप कर देंगे अब ऑन कॉन्फ्लिक्ट क्या कर दे, इसे रिप्लेस कर दे। तो यहाँ पे सिंपल गाइस क्या कर दिया हमने, इसे रिप्लेस कर दिया एंड यहाँ पे क्या कर दिया हमने, इसे टर्मिनेट कर दिया। और बेसिकली गाइस ये हो गया क्या हमारा कंप्लीट। एंड यहाँ पे स्पेस और देनी है यूनिक से पहले गाइस, कभी ध्यान रखना। एक बार चेक कर लेते हैं सही से हमारी एंटर हुआ है ये एंड सब सही है। तो बेसिकली गाइस यहाँ पे क्या करा मैंने, एक यूनिक एसक्यूएल कमांड दे दी। यहाँ पे क्या कह दिया मैंने कि क्या है हमारी डेट यूनिक है और अगर कॉन्फ्लिक्ट अराइज होता है यूनिक उस पे कौन सी कौन सी यूनिक क्या है हमारी डेट है, तो उस पे अगर कॉन्फ्लिक्ट होता है तो क्या कर दिया, सिंपल रिप्लेस कर दे। और भी ऑपरेशंस हो सकते हैं कॉन्फ्लिक्ट आने पे, एग्जिस्टिंग वाले को आप रख सकते हो, नए वाले को आके कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। बट हमारे हमें क्या चाहिए कि जो नया डेटा है, हमारी जो नई उस डेट पे अपडेटेड एंट्री आए डेट किसकी, वेदर की, मुझे वो चाहिए, राइट। तो यहाँ पे बेसिकली गाइस मैंने क्या कर दिया, यूनिक दे दिया किस पे, ऑन डेट पे, और क्या कर दिया है उस पे कि अगर कॉन्फ्लिक्ट हो तो क्या हो जाए, रिप्लेस कर दिया। तो इससे हमें क्या बेनिफिट हुआ, जो हमारा डेटाबेस पहले क्या होता, कंफ्यूज होता एंड हमें क्या देता, एरर देता, कॉन्फ्लिक्ट एरर देता, तो उसकी कॉन्फ्लिक्ट पॉलिसी जो है वो यहाँ पे एक्टिवेट हो जाती। हमने यहाँ पे क्या कर दिया, उसकी जो कॉन्फ्लिक्ट पॉलिसी है उसका रेजोल्यूशन दे दिया यहाँ पे। तो यहाँ पे हो गया गाइस हमारा कंप्लीट ये चीज। एंड एक चीज और गाइस, अब हमने फिर से क्या करा, स्कीमा में इसकी चेंज करा है। अगर इस चीज़ को मैं फिर बता रहा हूँ, स्कीमा में जब भी आप चेंज करते हो तो हमारा जो डेटाबेस वर्जन है इसे क्या करना, हमेशा अपडेट कर देना, वरना क्या हो जाएगी प्रॉब्लम हो जाएगी फ्यूचर आपके ऐप के लिए। ओके, तो यहाँ पे क्या है हमारा कंप्लीट हो गया है, जो हमारा डेटाबेस था उसकी स्कीमा फिलहाल के लिए। अब हमें यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं करने हैं इसकी स्कीमा में। यहाँ पे हमारी टेबल अच्छे से क्रिएट हो चुकी है एंड यहाँ पे कोई प्रॉब्लम भी नहीं आ रही है हमारी। इस चीज़ को गाइस ध्यान रखना एक बार, जो टेबल क्रिएट करते वक्त बहुत लोगों की एरर आती है एंड ये गाइस क्या है, ज़रूरी ही है कि एक, एक ना एक एरर हो ही जाती है यहाँ पे। I know थोड़ी सी एरर आए, कोई इशू नहीं है, चेक करना, क्योंकि बिना चेक करे कोई चीज़ वो नहीं होती है गाइस। क्योंकि कई लोग ऐसे हैं कि थक जाते हैं कि यार एरर आ गई, हम नहीं मिल रही, एंड वो क्या मान लेते हैं, हार मान लेते हैं। बट गाइस एंड्रॉयड स्टूडियो में अगर आपको कोई भी कोडिंग उसमें करना है तो आपको एरर्स फाइंड करनी आनी चाहिए एंड थोड़ा सा टाइम लगता है I know, but जैसे जैसे आप एरर्स निकालना सीखोगे आप खुद पता लग जाएगा कि अच्छा मेरी यहाँ गलती हो रही है, वहाँ गलती हो रही है, बट जब तक आप कोशिश नहीं करोगे नहीं निकलेगी। ओके, तो गाइस अब किस पे चलते हैं, अपने नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। हमारा डेटाबेस का तो काम यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब थोड़ा सा कर्सर के ऊपर देख लेते हैं जो हमारे प्रोवाइडर क्लासेस थी एंड कैसे वो वर्क कर रही थी, उस पर देख लेते हैं।